IPL 2023 में हर दिन एक से बढ़कर एक ब्लॉकबस्टर मुकाबले देखने को मिल रहे हैं। सभी खिलाड़ियों में भी इस टूर्नामेंट में अपनी टीम को सुपर हिट बनाने की बैटल छिड़ी हुई है। इसी कड़ी में सुपर शनिवार को शाम साढ़े सात बजे मुंबई इंडियंस और पंजाब किंग्स वानखेड़े स्टेडियम में भिड़ते हुए नजर आएंगे। पॉइंट्स टेबल पर मुंबई इंडियंस छह अंकों के साथ छठे स्थान पर चल रही है और पंजाब किंग्स छह पॉइंट्स के साथ ही सातवें नंबर पर मौजूद है। ऐसे में दोनों टीमों के बीच जबरदस्त ब्लॉकबस्टर देखने को मिलेगा। अब इस ब्लॉकबस्टर में कौन सी टीम सुपरहिट होगी, ये हम आपको पूरे एग्जैक्ट आंकड़ों के साथ बताएंगे। साथ में ड्रीम इलेवन की वो ड्रीम टीम भी घोषित करेंगे जो आपको भी चैंपियन बना सकती है। सबसे पहले हेड टू हेड आंकड़ों पर नजर डालें तो मुंबई और पंजाब के बीच आईपीएल के इतिहास में अब तक उनतीस मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पंद्रह मैच एमआई ने जीते हैं और चौदह मैचों में पंजाब ने बाजी मारी है। वहीं पिछली पांच भिड़ंत में पंजाब किंग्स ने तीन मैच अपने नाम किए हैं और रोहित की टीम सिर्फ दो मुकाबलों में विजेता रही है, यानी दोनों टीमों के बीच बराबर की टक्कर रहती है। हालांकि IPL 2023 में जीत का मोमेंटम फिलहाल मुंबई इंडियंस के पास है, लेकिन ये आंकड़े किसी नए मैच की हार या जीत डिसाइड नहीं कर सकते हैं। यहाँ टीम कॉम्बिनेशन, टॉस और पिच सबसे बड़ा एक्स फैक्टर साबित होंगे। ऐसे में आपको बता दें कि वानखेड़े की पिच बल्लेबाजों के लिए स्वर्ग मानी जाती है। यहाँ बरसात से ज्यादा रन बरसते हुए देखे जाते हैं। वानखेड़े में अब तक आईपीएल के 104 मैच खेले गए हैं, जिसमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 48 मैच जीते हैं और टारगेट चेज करने वाली टीम छप्पन मुकाबलों में विजेता रही है। इस पिच पर आईपीएल का सर्वश्रेष्ठ स्कोर आरसीबी के नाम है, जो कि 235 रन है और लोवेस्ट स्कोर सड़सठ रन का रहा है, जो केकेआर के नाम है। IPL 2023 में इस मैदान पर अब तक दो मैच हुए हैं और दोनों ही बार चेज करने वाली टीम विजेता रही है। ऐसे में जो टीम यहां टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करेगी उसके पास जीत का ज्यादा एडवांटेज रहेगा। यहां पंजाब किंग्स के लिए सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि इस टीम के कप्तान शिखर धवन चोटिल हैं, जिसकी वजह से इनका बल्लेबाजी क्रम लड़खड़ा रहा है। दूसरी तरफ मुंबई इंडियंस के तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर भी इंजरी से जूझ रहे हैं, लेकिन पूरे team combination, current form, की प्लेयर्स, रिकॉर्ड्स और होम एडवांटेज को जोड़ा जाए तो यहां मुंबई इंडियंस के जीतने की संभावना सबसे ज्यादा रहेगी। अट्ठावन परसेंट ये मैच रोहित की टीम के पक्ष में रहेगा और बयालीस परसेंट पंजाब किंग्स के भी जीतने की संभावना रहेगी। अब वो dream 11 team बनाते हैं जो आपको अच्छी धनराशि जितवा सकती है। विकेट कीपर में प्रभसिमरन सिंह और ईशान किशन दोनों को हमने टीम में रखा है। दोनों ही सलामी बल्लेबाज हैं और जबरदस्त फॉर्म में भी हैं। बल्लेबाजी में रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव पर जरूर दाव खेल सकते हैं। हालांकि तिलक वर्मा भी शानदार लय में चल रहे हैं, उन्हें बाहर करना एक बड़ा जोखिम है, लेकिन चैंपियन बनने के लिए ऐसे ब्लफ खेलने पड़ते हैं। शिखर धवन का खेलना तय नहीं है, इसलिए अभी उन्हें शामिल नहीं किया है। अगर वे खेलते हैं तो आप उन्हें ड्रीम टीम में रख लेना। ऑलराउंडर्स में Cameron Green, Liam Livingstone, Matthew Short और सैम करन आपके फैंटेसी पॉइंट्स में तेजी से इजाफा कर सकते हैं। इन पर भरोसा जताना होगा। गेंदबाजी में पीयूष चावला, राहुल चाहर और जेसन बेहरेनडॉर्फ इस पिच पर मल्टीपल विकेट लेने के प्रबल दावेदार हैं, इसलिए तीनों को ही ड्रीम टीम में शामिल किया है। अब बात आती है कि ड्रीम इलेवन पर चैंपियन बनने के लिए कप्तान या उप कप्तान किसे बनाया जाए, तो यहाँ तेरह प्रतिशत लोगों ने ईशान किशन, चौदह परसेंट लोगों ने रोहित शर्मा और चौंतीस फीसदी लोगों ने कैमरून ग्रीन को अपना कप्तान बनाया है। इसके अलावा 21 परसेंट लोगों ने सैम करन को वाइस कैप्टन चुना है। आप भी इनमें से किसी खिलाड़ी को कप्तान या उप कप्तान बनाकर दांव खेल सकते हैं। हमने ड्रीम इलेवन पर कैमरून ग्रीन को कप्तान बनाया है और जोखिम उठाकर लियम लिविंगस्टन को उप कप्तान बनाया है। आप भी ऐसा जोखिम उठाइए और ड्रीम इलेवन पर अपनी किस्मत चमकाइए। दोस्तों, अगर आपको ये पूरा मैच प्रीव्यू पसंद आया तो इसे अधिक से अधिक शेयर जरूर करें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।